Hello all the aspirants and welcome to IFAS. I hope your studies are going well. आज मैं आपके साथ लेके आया हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज शुरू कर रहे हैं हम अपने ifas chemistry channel पर, जहां मैं CSIR NET exam को टारगेट करते हुए हम ये देखने चाहते हैं कि कौन-कौन से ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं जो बहुत ज़्यादा हर साल बहुत फ्रीक्वेंसी के साथ की तो हर अल्टरनेट ईयर्स पे या इनफैक्ट हर ईयर में वो रिपीट हो रहे हैं। तो ऐसा अगर हमें एक ही प्लेलिस्ट के अंदर ऐसी कई सारी वीडियोस बन जाएं तो सर हमारा काम तो बहुत आसान हो जाएगा और हमें पता भी लग जाएगा कि रिवीजन में कहाँ फोकस करना है और कौन सी ऐसी चीजें हैं जो हमें ज़्यादा सीखनी है। यस सर, तो बस इसी मकसद से हम इस सीरीज को स्टार्ट कर रहा हूँ। और ऑर्गेनिक के स्टार्टिंग में भाई सर ऑर्गेनिक को स्टार्ट अगर हम कर रहे हैं तो कुछ बेसिक टॉपिक से किया जाए। तो देखिए भाई, जो मैंने ऑब्जर्व किया है लास्ट के लगभग छः सात साल के पेपरों में, मैंने एक बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट ऑब्जर्व किया जो हर बार रिपीट हो रहा है या हर अल्टरनेट ईयर्स पे यहाँ से क्वेश्चंस बन जाता है। और ये बहुत ही इजी टॉपिक है, इसे मैं इसी वीडियो के अंदर आपको एक्सप्लेन भी कर दूंगा और कुछ क्वेश्चंस भी करा दूंगा। तो बस मेरे साथ जुड़े रहिए और वीडियो को अंत तक देखिएगा, जरूर आपके लिए कुछ ना कुछ हेल्पफुल और कुछ नया सीख के जाओगे, इसकी गारंटी मेरी है। देखना जो मैंने ऑब्जर्व किया है ना, जो फर्स्ट टॉपिक, अच्छा इस सीरीज के अंदर मैं बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स और वीडियोस लाने वाला हूं लगातार, कुछ दिनों तक तो यही काम चलेगा इस पे। जो फर्स्ट टॉपिक मैं डिस्कस करने जा रहा हूं वो है आईयूपैक नॉमेनक्लेचर का। पार्ट बी में आप यहां से आराम से एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो और अगर ये 10 से 15 मिनट की वीडियो आपको 2 मार्क्स दिला सकती है तो फिर क्यों ना सिक्योर करें भाई, इससे अच्छा ऑप्शन क्या हो सकता है, राइट। अच्छा, आईयूपैक में भी दो टाइप के आईयूपैक्स ज्यादा पूछे जाते हैं। देखना, एक आईयूपैक्स हो गया जो हम कन्वेंशनल पढ़ते आ रहे हैं, मतलब कि एसाइक्लिक सिस्टम में या फिर जो आप क्लास ट्वेल्थ लेवल तक पढ़ते आए हो, मतलब याद करिएगा जो क्लास ट्वेल्थ में नॉमेनक्लेचर आपने पढ़ी है, एक तो वो होती है, और एक दूसरी आईयूपैक होती है जो जिन्होंने कभी जेई नीट की तैयारी करी होगी उन्होंने जरूर पढ़ी होगी, पर जो हमारे नेट के लिए थोड़ा और स्पेसिफिक बन जाता है, तो आपने बाईसाइक्लो कंपाउंड्स के बारे में सुना होगा। और मैं इसमें अपनी तरफ से एक एडिशन करूंगा, क्योंकि नेट बाईसाइक्लो पूछ रहा है तो वो साल दूर नहीं है जब वो स्पाइरो कंपाउंड्स को भी पूछ सकता है। ये मैंने अपने साइड से ऐड किया है, इसके साथ इसके ऊपर अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है, पर मैं हल्का सा इंट्रोडक्शन करूंगा क्योंकि इन दोनों के रूल्स काफी ही सिमिलर होते हैं जहां नॉमेनक्लेचर करने के। तो बाईसाइक्लो कंपाउंड्स के ऊपर आप प्रीवियस ईयर में भी कई सारे क्वेश्चन देख सकते हो, और चूंकि ये क्वेश्चन कॉन्सेप्ट काफी रिपीट होता है तो मैं इसको इस वीडियो में कवर करूंगा।
रही बात क्लास ट्वेल्थ की नॉमेनक्लेचर की, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप एक बारी रूल्स जो होते हैं उन्हें जरूर पढ़ लीजिएगा। क्या है कि आपको आता तो है, कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड आप जानते हैं चीजों को, बस आप रूल्स भूल चुके हैं, तो एक बारी आप इन्हें जरूर कवर कर लीजिएगा। अगर आप बोलेंगे तो मैं इसके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अगर आपको लगता है इसकी नीड है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट्स जरूर ड्रॉप करेंगे, मैं रिव्यूज लूंगा आपके। आप भी मुझे सजेस्ट कर सकते हैं, सर मुझे ये लगता है ये टॉपिक बहुत रिपीट हो रहा है, तो मैं उस पर भी वीडियो लेके आऊंगा। उस पूरे कॉन्सेप्ट को इतने आसान तरीके से एक्सप्लेन करूंगा, कोशिश करूंगा एक्सप्लेन करने की कि आप उस चीज को बिल्कुल डेप्थ में समझ पाए। बात समझ में आ रही है? तो मैं आज इस वाले टॉपिक को तो टच नहीं करूंगा, लेकिन बाईसाइक्लो की जो आयुपैक <coughs> सॉरी बायू बाईसाइक्लो कंपाउंड्स की जो आयुपैक नॉमेनक्लेचर है उसे जरूर टच करूंगा और उसे पूरा एक्सप्लेन भी करूंगा आपको। तो आइए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हुए इस टॉपिक को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। देखना मस्त एक हेडिंग डाल लो। अच्छा, सिर्फ वीडियो ऐसे मूवी की तरह नहीं देखना है कि सर मूवी देख रहे हैं, अरे एक कॉपी निकाल लो <coughs> जहां अपने शॉर्ट नोट्स बनाते हो या फिर जहां आपने अपने जीओसी के नोट्स बना रखे हैं उसी में एक दो पेज में इसको भी ऐड कर लेना भाई। सुनिएगा, अगर बाईसाइक्लो कंपाउंड्स के ऊपर चर्चा करूं तो ये पहले तो होते क्या है, देखो नाम ही सजेस्ट कर रहा है बाई मतलब दो और साइक्लो मतलब दो साइकिल्स, यानी दो साइक्लिक रिंग्स आपस में आके फ्यूज होने वाली हैं। अब कुछ एग्जांपल्स दिखा देता हूं। देखो जैसे एक सिक्स मेंबर्ड की रिंग हो गई, एक फोर मेंबर्ड की रिंग हुई, this is a bicyclo ring. और सुनिएगा, एक सिक्स मेंबर्ड की रिंग हो गई, एक और सिक्स मेंबर्ड की हो गई, ये भी एक बाईसाइक्लो रिंग है। और सुनिएगा, कुछ इंटरेस्टिंग वाले दिखाता हूं जिससे आप ज्यादा फैमिलियर होते हैं। यस सर, इनको तो हम पहचानते हैं, इनको देखते ही आपकी आंखें बड़ी हो गईं, अरे हाँ सर इसके ऊपर तो मैंने देखा था प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन। बिल्कुल, ये भी एक बाईसाइक्लो कंपाउंड्स हैं। इनमें ये जो सारे व्हाइट वाले सेंटर्स हैं इन्हें ब्रिज हेड सेंटर के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? ब्रिज हेड सेंटर के नाम से पुकारा जाता है। ओके सर, और भी ऐसे कई सारे बाईसाइक्लो कंपाउंड्स एक्सेट्रा करके आप लिख सकते हैं। इन्हीं कंपाउंड्स की जो नॉमेनक्लेचर होती है ये कैसे किया जाता है यही मैं आपको सिखाने वाला हूं। सब्स्टिट्यूएंट्स के साथ भी सिखाऊंगा और विदाउट सब्स्टिट्यूएंट कैसे करते हैं ये भी देखेंगे हम, ठीक है। आइए इसमें सबसे बेसिक एग्जांपल पकड़ लेता हूं, यही जो हमने यहाँ पे बनाया है इसी को सबसे पहले डिस्कस कर लेना। एक बारी आपने ये पहचान लिया कि दो रिंग्स को आपस में जोड़ा गया है और एक बाईसाइक्लो बनाया गया है, तो आप सबसे पहले इसके नॉमेनक्लेचर में क्या लिखेंगे, बाईसाइक्लो लिखेंगे और एक ब्रैकेट लगाएंगे यूं, एक स्क्वायर ब्रैकेट।
अब इन बाईसाइक्लो कंपाउंड्स में आपको नंबर ऑफ चेन्स पहचाननी आनी चाहिए। ये नंबर ऑफ चेन्स क्या बला होती हैं सर, आइए आपको इससे रूबरू करवाते हैं। देखिएगा, जब भी आप किसी एक ब्रिज हेड सेंटर से दूसरे ब्रिज हेड सेंटर पे जाना चाहें तो आपके पास <coughs> ऐसे कितने रास्ते अवेलेबल हैं। आप बोलोगे सर एक रास्ता ये अवेलेबल है, एक रास्ता ये अवेलेबल है और एक रास्ता ये अवेलेबल है। तो एक ब्रिज हेड से दूसरे ब्रिज हेड जाने में जितने रास्ते अवेलेबल होते हैं उतनी ही आपके मॉलिक्यूल्स के अंदर चेन्स प्रेजेंट होती हैं। अच्छा सर, अब हर एक चेन में कितने कार्बन्स हैं ये नोट डाउन करना होता है। अच्छा ऐसा है सर, बिल्कुल सही बात। और तो सबसे लार्जेस्ट से सबसे स्मॉलेस्ट की तरफ चलना होता है। आइए, लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट का क्या मतलब है? सबसे बड़ी चेन कौन सी दिख रही है जिसमें सबसे ज्यादा कार्बन्स होंगे सर? सर यहां देखिए एक और दो कार्बन्स हैं। सर इसमें देखिए एक और दो कार्बन्स हैं। बात समझ में आ रही है? यस सर। यानी सबसे पहले लिखिए टू, क्योंकि सबसे लार्जेस्ट चेन में मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन टू मिले हैं। अब एक डॉट लगाइए, कॉमा नहीं डॉट। सेकेंड लार्जेस्ट फिर से टू, तो फिर से टू लगा दिया। जब मेरा तीसरा रास्ता है, जब मैं इसको फॉलो करता हूं तो एक ब्लू कलर के कार्बन से होके जाता हूं, तो इसके लिए मैं क्या लिखूंगा सर? इसके लिए हम सिंपली लिख लेंगे एक डॉट लगा के वन और फिर इस स्क्वायर ब्रैकेट को कर देंगे बंद। पहले बाईसाइक्लो, फिर इसके अंदर कैसे जाना है सर? लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट की तरफ जाना है। बात समझ में आ रही है? पूरी समझ में आ रही है सर। अब इसमें total number of carbon count करिए, कितने हो जाएंगे? सिक्स प्लस सेवन, तो यहाँ पर सेवन के लिए हम क्या यूज करते हैं? हेप्टेन यूज करते हैं। तो ये इन जनाब का क्या हो जाएगा? नॉमेनक्लेचर नाम हो जाएगा सर। इसी तरीके से हम ऊपर वाले कंपाउंड्स को भी निपटा सकते हैं सर। देखना इसको, इसको नॉमेनक्लेचर क्या करेंगे सर? सिंपल सी कहानी है, बाईसाइक्लो, स्क्वायर ब्रैकेट लगाएंगे। ऐसे कितने रास्ते हैं जो आपको यहां से यहां लाते हैं सर? एक रास्ता ये है, एक रास्ता ये है। अच्छा ये भी तो एक रास्ता है ना सर, है तो सही, उस रास्ते से भी आ सकते हैं। कार्बन्स काउंट करते हैं, एक दो तीन चार, मतलब फोर कार्बन्स और डॉट। इस रास्ते में कितने हैं? फिर से फोर कार्बन। अच्छा जो बीच वाला रास्ता है क्या इसमें कोई कार्बन है क्या? नहीं, तो इसके लिए हम क्या यूज करेंगे? जीरो यूज करेंगे sir. Total number of carbons कितने हैं? टेन। तो भाई टेन के लिए क्या यूज करते हैं सर? ये तो हम सब जानते हैं। इसके लिए हम क्या यूज करेंगे भाई? याद तो आ रहा होगा आपको। नाइन के लिए क्या यूज करते हैं? नोनेन। तो हम टेन के लिए क्या यूज करेंगे? तो डेकेन का इस्तेमाल किया जाता है। यस, तो यहां पे हम क्या लिखेंगे सर? डेकेन लिखेंगे।
बिल्कुल सही बात है सर। आइएगा और इसको भी निपटा लेते हैं। अभी मैं बिल्कुल सिंपल सिंपल चीजें डिस्कस कर रहा हूं, अभी मैं इसमें सब्स्टिट्यूएंट्स भी लगाऊंगा, नंबरिंग कैसे करते हैं वो भी सिखाऊंगा। देखिएगा सर, अब ये तो हम खुद करना चाहते हैं, जल्दी से करिए सर। बाईसाइक्लो लिखेंगे, स्क्वायर ब्रैकेट लगाएंगे। सर सबसे लार्जेस्ट चेन में एक, दो, तीन और चार कार्बन्स हैं, तो चार लगा के डॉट लगा दिया। फिर इसके बाद दो कार्बन्स हैं, डॉट और फिर जीरो, और इसको बंद कर दिया sir. Total number of carbons कितने हैं? सिक्स प्लस टू ऑक्टेन, यानी एट के लिए कितना आएगा? ऑक्टेन आने वाला है। बाईसाइक्लो four dot two dot zero octane इसका नॉमेनक्लेचर हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? ये तो बिल्कुल सिंपल वाले केसेस हैं, ठीक है। एक दो मैं आपकी प्रैक्टिस के लिए दे दूं क्या? चलो भाई, इसको आप कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे। सभी लोग जब कमेंट करेंगे ना तो आपको खुद पे खुद पता लग जाएगा कि आप सही कर रहे हैं या नहीं। मैं वहां पे भी कमेंट करके एक बारी आंसर को पिन कर दूंगा कि भाई यही करेक्ट ऑप्शन होगा इसका। ये आपका होमवर्क होगा, इसके लिए आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट ड्रॉप करेंगे। नेक्स्ट एक और बता दे रहा हूं, इसको भी आप लोग ट्राई करेंगे और कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ये कह सकते हो कि बिल्कुल लेवल वन डिस्कस किया है, यानी सबसे इजी वाला जो नॉमेनक्लेचर होता है वो डिस्कस किया है, ठीक है। थोड़ा सा रूल से फैमिलियर होने के लिए ये भी आपका क्या होगा, होमवर्क। इसके लिए कमेंट्स ड्रॉप करें ताकि हम देखें कि आपने सही किया है या नहीं किया है। आइए इनके लेवल को अपग्रेड करते हैं। क्या हो सर अगर हम सब्स्टिट्यूएंट्स लगाते हैं, क्या ऐसे केस में कुछ इंटरेस्टिंग होगा? बिल्कुल, तब आपको नंबरिंग करनी आनी चाहिए। देखो मैंने एक एग्जांपल पिक किया, एक सिक्स मेंबर्ड की रिंग ली, यहाँ पे ये सेंटर और एक मिथाइल लगा दिया। अब ऐसे केस में समझिएगा ये तो ब्रिज हेड सेंटर्स हो गए, ऊपर वाले रूल तो सेम रहने वाले हैं, मतलब जो आपकी चेन्स हैं, एक चेन, दो चेन और तीन चेन, चेन्स तो सेम रहेंगी सर। सिस्टम कैसा है? बाईसाइक्लो, तो आप बाईसाइक्लो भी लिखोगे, इसका मतलब इसके लिए सर हम बाईसाइक्लो भी लिखेंगे, ब्रैकेट वाली चीज भी सेम रहेगी। कितनी आएगी भाई? फोर डॉट थ्री डॉट जीरो। फिर से देख लो एक बारी, one two three four, one two three और बीच वाले के लिए जीरो, इतना तो सेम होगा, लेकिन इसके आगे और इसके पीछे कुछ ऐड होगा। इसके लिए <coughs> हमें नंबरिंग करने आनी चाहिए, क्योंकि हमारे ग्रुप के ऊपर क्या लगा हुआ है, एक मिथाइल ग्रुप, एक सी एस थ्री ग्रुप लगा हुआ है। इसको समझने की कोशिश करेंगे। देखिएगा यहाँ पे हम नंबरिंग कैसे करते हैं, इसके लिए रूल्स लिखेंगे भाई।
नंबरिंग कैसे की जाती है? तो पहला रूल लिखना, स्टार्ट कहाँ से करना है, तो always start from bridge head centre. मैं लिख भी दे रहा हूं ऑलवेज स्टार्ट, सिर्फ मूवी की तरह सुनना नहीं है भाई, नोट्स बनाइए, लिखिए कॉपी में ये सब, याद करोगे जब अगले साल क्वेश्चन आ जाएगा, मतलब अगले ही नेट में क्वेश्चन आ जाएगा। Start always from bridge head centre, तब याद आएगा हाँ मास्टर कहना तो कुछ चाह रहा था लेकिन मैंने ही नहीं लिखा, शिट यार। तो ये दिन ना देखना पड़े, अच्छे से नोट डाउन कर लो। दूसरा रूल क्या कहता है, स्टार्ट तो ब्रिज हेड सेंटर से करेंगे और इसमें भी हम लार्जेस्ट चेन से, ध्यान से सुनना मेरी बात को, लार्जेस्ट चेन से स्मॉलेस्ट चेन की तरफ जाएंगे। अच्छा ये बात होती है क्या सर? बिल्कुल। आइए ऊपर वाले मॉलिक्यूल को दोबारा बनाऊंगा ताकि मैं इसमें आपको नंबरिंग करके दिखा सकूं। यस सर, देखिएगा, ये रहा मेरे पास, ये रहा। अब <coughs> चेन्स तो पहचानने आती है ना, ये दो ब्रिज हेड सेंटर्स हो, ठीक है। किसी ने बोला सर चलिए यहां से स्टार्ट करते हैं, ब्रिज हेड से करना है तो इसको वन बोल देते हैं। अब वन से लार्जेस्ट में जाना है तो लार्जेस्ट कौन सी चेन है, ये वाली, यानी इस रास्ते से आना है। तो सर वन के बाद टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, यहां तक आ गए। अब इसके बाद कहाँ जाओगे सर? इसके बाद सेकंड लार्जेस्ट में जाएंगे सर, उसके बाद यहाँ सेवन, एट और नाइन। फिर थर्ड लार्जेस्ट में जाओगे, उसमें तो जीरो कार्बन है, कोई मतलब ही नहीं बनता सर, यानी ये नंबरिंग हो गई। अच्छा ठीक है, लेकिन किसी ने बोला सर मुझे ना ये नंबरिंग आपकी पसंद नहीं आई, मैं ना नंबरिंग जब करूंगा तो मैं नीचे वाले सेंटर से स्टार्ट करना चाहता हूं। मैंने बोला कोई बात नहीं है भाई, नीचे वाले सेंटर से ही स्टार्ट करो। अगर आप नीचे वाले ब्रिज हेड सेंटर से स्टार्ट करेंगे तब नंबर वन किसको मिलने वाला है, इसे मिलने वाला है। सही बात है, हाँ सर। <coughs> सॉरी सॉरी सॉरी। अब मुझे फिर से कहां से कहां जाना है, सर लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट की तरफ, यानी one two three four five six, ये सेवन, ये एट और ये नाइन। बात समझ में आ रही है सर? बिल्कुल समझ में आ रही है। तो सर रास्ता तो ये भी सही है, हम लार्जेस्ट से, हमने इन दोनों रूल्स को फॉलो किया, हमने ब्रिज हेड सेंटर से स्टार्ट किया, हम लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट की तरफ गए। तो अब इन दोनों में से किसको चूज करें सर? यस, अब तो डिसीजन लेना पड़ेगा। तो हमने क्या सीखा था, याद करना जरा, जब हम नॉर्मल नॉमेनक्लेचर भी पढ़ते थे तो हमने क्या डिसाइड किया था कि जब भी हमारे पास कोई सब्स्टिट्यूएंट होता है तो हम क्या कोशिश करते हैं कि इसे मिनिमम नंबर ऑफ प्रायोरिटी दे सकें। तो देखना यहाँ पे हमारा सब्स्टिट्यूएंट किस सेंटर पे है, नाइन्थ सेंटर पे, और यहाँ पे कहाँ है, सेवेंथ सेंटर पे। तो हम इस बार किसको प्रेफर करने वाले हैं, इन जनाब को यहाँ पर प्रेफर करने वाले हैं। इसका नाम क्या होगा सर? इसका नाम हो जाएगा सेवन मिथाइल, ध्यान से सुनेंगे, seven methyl bicyclo, square bracket के अंदर जो भी मामला ऊपर लिखा है उसको छाप देंगे। Total number of carbons count करेंगे, one two three four five six seven eight nine, यानी लास्ट में क्या लिख देंगे, ऑक्टेन। ये हो जाएगा इसका कंप्लीट नॉमेनक्लेचर। बोलेंगे भाई बात समझ में आई क्या? ऑक्टेन नहीं सर, आपने गलत काउंट कर लिया है, नाइन लिखा है और आप ऑक्टेन लिख रहे हो, गलत बात कर रहे हो, पता लग गया भाई, नो नेम। बताएं भाई बात समझ में आई? तो यस, दोनों रूल्स फॉलो कर रहे थे, लेकिन जब बात आती है प्रायोरिटी की तो हम कोशिश करते हैं कि हमारे मिथाइल को लीस्ट नंबर ऑफ प्रायोरिटी मिले। इस वजह से जहां जल जहां स्मॉलेस्ट नंबर प्रेजेंट हो हम उसे प्रायोरिटी देंगे। तो नॉमेनक्लेचर में टिक कौन सा करके आना है तुम्हें, सेवन मिथाइल वाला, ना कि नाइन मिथाइल वाला। बात समझ में आ रही है? मैंने मोटा मोटी आपको रूल समझा दिया है कि किस तरीके से नॉमेनक्लेचर करना है। एक क्वेश्चन आपकी प्रैक्टिस के लिए है, आप चाहो तो वीडियो पॉज करके इसका सोल्यूशन देखो, मतलब पहले खुद ट्राई करो। भाई सभी लोग वीडियो पॉज करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे और फिर उसके बाद आप इसको अपना आंसर मैच करेंगे। स्टार्ट हो जाइए, आपके सामने ये क्वेश्चन है, कर लिया? उम्मीद करता हूं कि तुमने कर लिया होगा। आओ फिर मैच करते हैं और देखते हैं कि कितना सही और कितना गलत। सर सबसे पहले तो ब्रिजहेड सेंटर्स देख लेते हैं, ये रहे। सर रास्ते देख लेते हैं, एक, दो और तीन। देखो जब तीन रास्ते तो सिस्टम कैसा होता है, बाईसाइक्लो। बात समझ में आ रही है? जब चार रास्ते तो ट्राईसाइक्लो। आऊंगा उस पर भी आऊंगा, बातों ही बातों में कुछ इंपॉर्टेंट बता दिया है। तीन रास्ते बाईसाइक्लो, अगर चार रास्ते ट्राईसाइक्लो, एंड सो ऑन आगे जा सकते हो। इतना पूछेगा नहीं, वो तुमसे ट्राईसाइक्लो ही पूछ सकता है। आइए आगे देखें सर, तीन रास्ते मतलब बाईसाइक्लो, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर मैक्सिमम लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट सर चार, सर दो, और इस बार सबसे स्मॉलेस्ट वाले में भी एक है, यानी चार दो एक। इतना तो क्लियर है सर। आइए नंबरिंग करें सर। सर इसमें तो नंबरिंग का लोचा ही नहीं है, आपने तो चीजें आसान कर दी। One two three four five six seven eight और उसके बाद यहाँ पे क्या आएगा, नाइन। इसमें तो मिथाइल नाइन सेंटर पे ही है, मुझे मिथाइल के रिस्पेक्ट में कुछ डिसाइड ही नहीं करना सर, यही पॉसिबल ही है, चाहे ऊपर से स्टार्ट करूं चाहे नीचे से स्टार्ट करूं। सही कह रहे हो सर। इसका मतलब इसके नाम को कंप्लीट करूंगा तो इसके आगे क्या लिखूंगा, नाइन मिथाइल बाईसाइक्लो 4.2.1, और सबसे लास्ट में क्या लिख दूंगा मैं, नोनेन लिख दूंगा धीरे से। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, नॉमेनक्लेचर। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल समझ में आ रही है। मैंने आपको रूल सिखा दिया, मैंने आपको क्वेश्चन दे दिया है। अब एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, ये आपका होमवर्क होगा, इसको आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे भाई, ठीक है। अच्छा, आंसर करते वक्त ध्यान ये रखना कि क्वेश्चन नंबर जरूर मेंशन करना, ये वन है, ये टू है और ये क्वेश्चन नंबर थ्री है। और ज्यादा बेटर होगा जब आप कमेंट करें तो तीनों ही आंसर्स को एक बार में करें, ठीक है। चलिए, तो मैं <coughs> यहाँ पर क्वेश्चन फ्रेम कर देता हूं एक, जिसके लिए आपको आंसर करना होगा। हम्म, मस्त सा एक तगड़ा क्वेश्चन निकालते हैं जो आप काफी, जिसके साथ आप काफी फैमिलियर भी होंगे। चलो, इस सेंटर पे क्या लगा दिया, एक सी एस थ्री, और इस सेंटर पे क्या लगा दिया, एक सी एस थ्री। इसका आपको नॉमेनक्लेचर करना है। ये रहा आपके पास ब्रिज हेड सेंटर, नंबरिंग कैसे करनी है, कैसे जाना है, ये सब आपको डिसाइड करेंगे, ठीक है। अच्छा, जिनको ये इसमें अभी थोड़ी प्रॉब्लम लग रही है, थोड़ा सा रुक जाओ, पूरा वीडियो कंप्लीट देख लो, फिर चीजें और भी आसान हो जाएंगी। देखो, बाईसाइक्लो सिस्टम में ये आपका क्या है भाई, होमवर्क होने वाला है। अब इन्हीं बाईसाइक्लो सिस्टम के ऊपर एक बार नेट में क्वेश्चन आया। नेट वाले बहुत चालाक हैं, देखना क्वेश्चन कैसे पूछा उन्होंने। उन्होंने कुछ ऐसा मॉलिक्यूल बना के दिया, जिन्होंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व किए हैं उनको ये जरूर दिखता होगा। देखो, मेरा सवाल आपसे सिंपल सा ये है कि अगर एक ब्रिज हेड से दूसरे ब्रिज हेड पे आऊंगा तो कितने रास्ते हैं मेरे पास? सर एक रास्ता, दो रास्ता, तीन रास्ता, चार रास्ता। खत्म कहानी, मैंने सफिशिएंट हिंट तुम्हें दे दिया है। अगर चार रास्ता तो ट्राईसाइक्लो टेप। उसके बाद वही करो, लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट। सर इसमें तो सारे में ही वन, वन और वन है, इसको मत भूल जाना। सर इसमें one dot one dot one dot zero लिखना पड़ेगा सर। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल समझ में आ रही है sir. Total number of carbon count करो सर, वन टू थ्री फोर फाइव, यानी कि इसके लिए यहाँ पे क्या आएगा, पेंटेन आएगा सर। बात समझ में आई सर? पूरी समझ में आई। अच्छा, अगर मैं नंबरिंग कर ही दूं मान लो, तो कैसे करूंगा सर? ब्रिज हेड से स्टार्ट करूंगा, फिर लार्जेस्ट पे जाऊंगा, पर यहां तो काहे का लार्जेस्ट कुछ है ही नहीं, वन टू और थ्री। यहां नंबरिंग में मिस्टेक करोगे देखना, मैं जब एक रास्ते से जाता हूं तो ब्रिज हेड तक आता हूं, उसके बाद नेक्स्ट रास्ते पे जाता हूं। तो चाहे इसको पकड़ लो सर चार, फिर इसको पकड़ लो पांच, इसमें तो कुछ है ही नहीं तो छोड़ दो। बात समझ में आ रही है? यस सर। अब जब नेट ने क्वेश्चन पूछा ना, तो उसने इस जीरो के ऊपर वन कॉमा थ्री लगा के दिया। अब आधी जनता को तो यही नहीं समझ आया कि सर इस वन कॉमा थ्री का क्या मतलब है। इसका सिर्फ इतना मतलब है कि ये जो लास्ट वाली चेन तुमने जिसके लिए जीरो लिखा है ना, वो नंबरिंग करते वक्त वन और थ्री सेंटर पे प्रेजेंट है। ये वन और थ्री इन्हीं नंबर्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं सर। इसका मतलब इसकी नॉमेनक्लेचर को और कंप्लीट करके लिखा जाए तो देखो, बस इस डब्बे वाली चीज को दोबारा लिख दे रहा हूं, वन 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 जीरो, इसके ऊपर वन कॉमा थ्री आपको लिख के देगा। बात समझ में आ रही है? तो देखो नेट ने कर दिया ना कुछ एक्स्ट्रा एडिशन, तो इसका भी ध्यान रखें। इस वजह से नंबरिंग सीखना बहुत जरूरी है। <coughs> सॉरी, तो ये कॉन्सेप्ट बता दिया मैंने आपको किसके बारे में, ये कंप्लीट मैंने बाईसाइक्लो की नॉमेनक्लेचर आपको सिखाई। अब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस खंगालें और सॉल्व करें, क्वेश्चन हो जाएगा आपका। अब इसमें जो मैं अपने साइड से कुछ एक्स्ट्रा तुम्हें देना चाहता हूं वो होंगे कि स्पाइरो रिंग्स की कैसे करें सर। कोई बड़ी बात नहीं है कि धीरे से नेट एक साल सरका दे तुम्हारे सामने स्पाइरो रिंग सिस्टम। देखो स्पाइरो सिस्टम्स हम बचपन से देखते आ रहे हैं कि सर एक फोर मेंबर्ड रिंग, दूसरी फोर मेंबर्ड रिंग, ये एक स्पाइरो सिस्टम है। सर एक सिक्स मेंबर्ड रिंग, इसके साथ लगी एक फाइव मेंबर्ड रिंग बना लेते हैं, सर ये भी एक स्पाइरो है। यस, और स्पाइरो के अंदर इस कार्बन पे जहां दोनों रिंग्स आके मिलती हैं, ये sp3 हाइब्रिडाइज होता है और स्टीरियो chemistry में इसमें बहुत डिटेल में चीजें समझाई जाती हैं। उस एस्पेक्ट पे नहीं, अभी हम नॉमेनक्लेचर डिस्कस करना चाहते हैं सर। <coughs> इसके अंदर सब कुछ सेम है, बस एक चीज डिफरेंट होती है बाईसाइक्लो से, यहां आपको स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट की तरफ चलना पड़ता है। ध्यान से सुनना, स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट क्या मतलब है सर, एक करके दिखाइए ना। देखो एक मैंने एग्जांपल लिया फोर मेंबर रिंग, ठीक है, और इसी पे चलो एक और फोर मेंबर रिंग या ऊपर वाला ही एग्जांपल डिस्कस कर लेता हूं, बना लिया है तो बना लिया। स्पाइरो है तो सबसे पहले लिख लो कि स्पाइरो को करने जा रहे हैं।
स्मॉलेस्ट से जाना है लार्जेस्ट की तरफ। आइए जरा, ये हो गया स्पाइरो, एक रास्ता ये है, एक रास्ता ये, मतलब एक चेन अब ये हो जाएगी, एक दूसरी चेन ये हो जाएगी। एक दो तीन, तो तीन लिख लो और डॉट लगा लो। एक दो तीन, तीन लिख लो और डॉट लगा लो। टोटल कार्बन्स काउंट कर लो सर, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी इसके लिए क्या लिखेंगे, हेप्टेन। खत्म नॉमेनक्लेचर। अब तुम बताओ, अगर वो बाईसाइक्लो पूछ रहा है तो स्पाइरो नहीं पूछ सकता क्या? सर बिल्कुल पूछ सकता है सर। आइएगा लास्ट वाला एग्जांपल कर देते हैं, इससे आपको और भी चीजें क्लियर हो जाएंगी। सर स्पाइरो है तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, स्पाइरो। उसके बाद सर स्मॉलेस्ट पहले आएगा सर, वन टू थ्री फोर यानी फोर डॉट, वन टू थ्री फोर और फाइव यानी five. Total number of carbons जोड़ लो सर, सिक्स सेवन एट नाइन टेन, तो फिर से क्या लिख देंगे, डेकेन लिख देंगे सर। बात समझ में आ रही है सर? पूरी समझ में आ रही है। तो इस तरीके से हम स्पाइरो सिस्टम्स की क्या कर सकते हैं, नॉमेनक्लेचर कर सकते हैं। अच्छा, मैं आपको इस वीडियो के एंड में बस स्पाइरो में इतना ही ज्यादा है, सफिशिएंट है, मैं सब्स्टिट्यूएंट्स नहीं लगा रहा हूं क्योंकि अभी तक वो स्पाइरो पे ही नहीं आया तो सब्स्टिट्यूएंट्स पे तो नहीं आएगा भाई, ठीक है। ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैंने डाला है, तो दो पॉइंट की बात है, नोट डाउन कर लेना। और एक एग्जाम्पल मैं आपको दे के जा रहा हूं, मैं देखना चाहता हूं क्या आप इसका भी नॉमेनक्लेचर कर सकते हैं क्या, ठीक है, ट्राई करिएगा, शायद कर ले जाएं। शायद आपने ऐसा स्ट्रक्चर कहीं देखा होगा। यार ये ठीक से बन नहीं रहा है पर मैंने कोशिश करी है। चलिए मैं आपको एक ऐसा बाईसाइक्लो सिस्टम देके जा रहा हूं, उम्मीद करता हूं इसको कहीं देखा होगा, ट्राई करना, मतलब ये ऐसे ही बस मैंने दे दिया है कि क्या आप इसमें टोटल नंबर ऑफ कार्बन्स वार्बन्स काउंट करके इसका नाम बता सकते हैं क्या। जिसको पता लग जाएगा वो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। आपके पास कमेंट करने के लिए टोटल मेरे ख्याल से कितने क्वेश्चंस हो गए हैं, तीन, और ये आपका फोर्थ क्वेश्चन हो गया है भाई। बाकी आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करें एंड उम्मीद करता हूं ये छोटा सा सेशन आपके नॉलेज में बहुत प्लस और एडिशन कर पाएगा। ऐसी वीडियोस अगर आपको पसंद आती हैं कमेंट जरूर करो कि सर इस टाइप की और वीडियोस लेके आए, टॉपिक सजेस्ट करो, मैं <coughs> सॉरी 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 मैं इनपुट्स लेने के लिए रेडी हूँ। टॉपिक सजेस्ट करिए या फिर ऐसी और वीडियोस चाहिए तो बताइए, हम जरूर बनाएंगे आपके लिए। Thank you so much everyone and happy learning.